दोस्तों WPL 2024 के अंदर टोटल 8 मैचेस खेले गए एंड सभी मैचेस में वन साइडेड हमने grand leagues and small leagues win किया। एक सिंगल मैच में एक सिंगल कॉन्टेस्ट किसी मेंबर का लॉस नहीं हुआ है। लास्ट मैच के अंदर हमारी कैप्टन थी Grace Harris and vice captain थी Sophia Clutton 20 out of 20 teams में। और इन सभी का रिजल्ट प्रूफ आप लोग टेलीग्राम चैनल पर जुड़कर देख सकते हो, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लास्ट सीजन में बहुत सारे grand leagues and mega grand leagues हमारे मेंबर्स ने विन किए थे, इसके भी रिजल्ट आपको बाकायदा हमारे टेलीग्राम चैनल पर पोस्टेड मिलेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो में हम कवर करेंगे एक और jackpot match, match number ninth WPL 2024 का, जो कि खेला जाएगा आरसीबी वुमेन और मुंबई इंडियंस वुमेन्स के बीच में। महामुकाबला आपको देखने को मिलेगा और इस महामुकाबले में आपको किसको पिक करना है, किसको ड्रॉप करना चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट चॉइस कौन होगा, कौन से हाई सिलेक्टेड प्लेयर इस मैच में फ्लॉप हो सकती है एंड कौन से low selected differential game changer trump card player इस मैच में परफॉर्म करेंगी, स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग्स की टीम कॉम्बिनेशन आपको कैसे क्रिएट करना है। और इस वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आपके लिए इस वीडियो में है 2000 का बिल्कुल फ्री गिव अवे और इस गिव अवे में हर कोई पार्टिसिपेट कर सकता है। सिर्फ चार रूल्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट रूल, इस वीडियो को आपको फुल वॉच करना है विदाउट एक सेकेंड स्किप किए हुए। दूसरा, आपको इस वीडियो को लाइक करना है, इस वीडियो पे आपको कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल करना है। ये चार सिंपल सा रूल फॉलो करके आप गिव अवे विन कर सकते हो। और अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, बहुत कुछ आप मिस कर रहे हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। Eight out of eight WPL matches हमने क्लीन स्वीप किया है और इस मैच के final update, final grand league, small league team भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से टेलीग्राम को अभी ज्वाइन करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिएगा, जिससे फ्यूचर में आने वाली सभी अपडेट्स आप तक पहुंचे सबसे पहले। स्टार्ट करते हैं पिच रिपोर्ट से। यूज्ड सरफेस देखने को मिलेगा। ऑलरेडी एट मैचेस खेले जा चुके हैं WPL 2024 के अंदर। पिच की बिहेवियर की बात करें, न्यूट्रल और बैलेंस्ड विकेट रहा है। बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को पिच से बराबर की मदद मिली है। कुछ मैचेस के अंदर हमें हाई स्कोरिंग गेम देखने को मिला है तो कुछ मैचेस में लो स्कोरिंग गेम। और इस स्टेडियम के अंदर आपको कई सारे पिचेस देखने को मिल जाएंगे। अभी तक तीन पिचेस का टोटल यूज किया गया है इन एट मैचेस को होस्ट करने के लिए। पावर प्ले के अंदर सबसे ज्यादा हमें स्विंग देखने को मिला है पिच नंबर नाइन पे, फिर पिच नंबर सिक्स पे, और सबसे कम हमें स्विंग देखने को मिला है पिच नंबर फाइव पे। तो आपको पता होना बहुत ही जरूरी है कि आज का मैच किस पिच पर खेला जा रहा है। अगर आपको ये पता हो जाएगा तो आप अच्छी कॉम्बिनेशन खुद से क्रिएट कर पाएंगे। और जो पावर प्ले के अंदर पेसर्स गेंदबाज को विकेट मिले हैं वो लेंथ बॉल पे सबसे ज़्यादा विकेट मिले। तो जो भी पेसर्स गेंदबाज पावर प्ले के अंदर with the new ball length ball hit करेंगे उनको विकेट मिलने की जो पॉसिबिलिटी होगी काफ़ी ज़्यादा हाई होगी। अब देखो, पिच नंबर नाइन पर मैच होता है जहां पर सबसे ज़्यादा स्विंग देखने को मिला है। तो उस सिचुएशन में जो भी गेंदबाज with the new ball power play के अंदर बॉलिंग करेंगे उनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। जैसे आज के मैच में शबनम इस्माइल, और शबनम इस्माइल ने इसी पिच पर लास्ट टाइम तीन विकेट्स निकाली थी। तो आपको समझना पड़ेगा कि किस पिच पर मैच हो रहा है। ये आपको कैसे पता लगेगा? थर्टी मिनट्स पहले आपको हम टेलीग्राम चैनल पर कंफर्म बता देंगे कि आज का मैच किस पिच पर हो रहा है, जिससे आप अच्छा कॉम्पिटिशन क्रिएट कर पाएंगे। ओवरऑल अगर मैं पिच की बात करूं तो यहाँ की पिच काफ़ी ज़्यादा फ्लैट है, हार्ड है, अच्छी खासी गति और बाउंस में देखने को मिलता है। ग्रास की कवरिंग आपको इवन देखने को मिलेगा और इनिशियल स्विंग और मूवमेंट हमें स्पेशली फर्स्ट इनिंग के अंदर देखने को मिलता है पेसर्स गेंदबाज को। स्पिनर्स गेंदबाज फ्रेंड्स यहाँ पर अच्छा खासा उनको टर्न ग्रिप देखने को मिलेगा, because अब सभी पिचेज यूज्ड हो चुके हैं, तो जैसे जैसे टूर्नामेंट और आगे की तरफ प्रोग्रेस करेगा स्पिनर्स का रोल और भी ज़्यादा यहाँ पर बढ़ता रहेगा। ओवरऑल अगर बात करें तो क्वालिटी बैट्समैन जो रुक कर टिक कर बल्लेबाजी करे वो इंपॉर्टेंट रहेंगी। स्पिनर्स गेंदबाज हमेशा वुमेन्स क्रिकेट के अंदर चाहे फ्रेश पिच हो, यूज्ड पिच हो, कोई भी कंडीशन हो, इनका रोल इंपॉर्टेंट रहता है। और क्वालिटी पेसर्स जो with the new ball power play के अंदर बॉलिंग करे या फिर डेथ में बॉलिंग करे, उनको जरूर आप लोग कंसिडर करके चलिएगा। बेंगलोर वुमेन्स की टीम टोटल तीन मैचेस खेली है, दो मैच जीती है। मुंबई इंडियंस वुमेन्स की टीम टोटल तीन मैच खेली है, दो मैच जीती इस वेन्यू पे। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम खेले के लास्ट के एट मैचेस के अंदर दो मैचेस जीती है और छह बार यहां पर टारगेट चेज करने वाली टीम जीती है। तो फर्स्ट इनिंग के अंदर जो भी टीम पहले बॉलिंग करे उनके ज़्यादा बॉलर्स ट्राई करो, क्योंकि फर्स्ट इनिंग के अंदर यहाँ पर विकेट ज़्यादा गिरे हैं और सेकंड इनिंग्स के अंदर विकेट कम गिरा और टारगेट चेज करना काफ़ी आसान रहता है, खासतौर पर जहां पर हमें शॉर्ट बाउंड्रीज देखने को मिलते हैं। इकोनॉमी रेट दोनों ही गेंदबाजों के आपको बेहतर देखने को मिलेंगे। स्ट्राइक रेट यानी विकेट टेकिंग एबिलिटी की बात करें तो स्पिनर्स गेंदबाज के थोड़ा सा बेहतर है। स्पिनर्स को लगभग बीस से इक्कीस बॉल लगे हैं एक विकेट निकालने के लिए, वहीं फास्ट बॉलर को इक्कीस से बाईस बॉल लगे हैं एक विकेट निकालने के लिए। Total wickets in WPL 2024 fast bowler को मिले 35, स्पिनर्स को मिले 49। रन्स पर ओवर की बात करें डब्ल्यूपीएल के अंदर जो टोटल 8 मैचेस खेले गए प्रति ओवर 7.87 के अराउंड रन हमें देखने को मिला, यानी 150 के अराउंड आपको एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखने को मिलेगा। पेस वर्सेस स्पिन की बात करें जो टोटल 8 मैचेस खेले गए हैं डब्ल्यूपीएल 2024 के अंदर 35 विकेट्स मिले हैं पेसर्स को फर्स्ट इनिंग के अंदर 20, सेकंड इनिंग्स के अंदर 15। राइट आर्म फास्ट बॉलर को 34 wickets, left arm fast bowler को 1 विकेट, स्पिनर्स को मिले टोटल 49 विकेट्स फर्स्ट इनिंग के अंदर 29, सेकंड इनिंग्स के अंदर 20। राइट आर्म ऑफ स्पिनर को 9 विकेट, लेग ब्रेक स्पिनर को 14, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर गेंदबाज ने 26 विकेट निकाले। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स आपके लिए नंबर वन स्पिनर चॉइस इस मैच में होंगी। और एक और चीज आप देख सकते हो, फर्स्ट इनिंग के अंदर चाहे पेसर्स हो या फिर स्पिनर्स हो, उन्होंने ज्यादा विकेट निकाला है as compare to second innings. Last match खेला गया था फर्स्ट मार्च 2024 को between UP Warriors women's versus Gujarat Giants women's, और इस मैच में टू विकेट्स मिले थे फास्ट बॉलर को एंड सिक्स विकेट मिले थे स्पिनर्स को। बाउंड्री साइज ग्राउंड डायमेंशंस की बात करें, स्ट्रेट बाउंड्री 63 मीटर आपको देखने को मिलेगा, स्क्वायर बाउंड्रीज ऑफ और लेग साइड की 48 and 61 metre, long off long on boundary या फिर deep cover deep mid wicket की बात करें तो 64 एंड 66 मीटर देखने को मिलेगा। वेन्यू रिकॉर्ड्स जो टोटल 8 मैचेस खेले गए हैं, इन 8 मैचेस का एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है 100।
कुछ मैचेस हमें काफी लो स्कोरिंग गेम देखने को मिले और कुछ मैचेस के अंदर हमें ठीक ठाक स्कोर देखने को मिला है और टारगेट चेज करने वाली टीम ने यहाँ पर ज्यादा मुकाबले विन की है। वेदर बिल्कुल क्लियर रहेगा, बारिश के इस मैच में बिल्कुल भी चांसेस नहीं है। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें, दोनों टीमों के बीच में टोटल टू मैचेस खेले गए और दोनों ही मैचेस में मुंबई इंडियंस वुमेन्स ने बीट किया है आरसीबी वुमेन्स को। टीम न्यूज अपडेट्स की बात करें, कोई इंपॉर्टेंट न्यूज निकल कर नहीं आ रहा है। आरसीबी वुमेन्स की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करूं, स्मृति मंधाना और सोफी डिवाइन ओपनिंग करेंगी। नंबर तीन पे एस मेघना, नंबर चार पे विकेट कीपर बल्लेबाज ऋचा घोष, नंबर पांच पे Georgia Wareham, Nadine de Klerk, Simran Bahadur, Sophie Molineux, Shreyanka Patil, Asha Sobhana and Renuka Singh. Mumbai Indians women's की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करूं, यस्तिका भाटिया और हेली मैथ्यूज ओपनिंग करेंगी। नंबर तीन पे नेटली सियरब्रंट, नंबर चार पे अमिलिया कर, नंबर पांच पे पूजा वस्त्राकर, एजिवेली वोंग, अमनजोत कौर, सजीवन सजना, शाइका इशाक, हुमैरा काजी एंड कीर्तना बालाकृष्णन। अब देखो लास्ट मैच के अंदर शबनम इस्माइल नहीं खेली थी तो उनके प्लेस पर आइजीवेली वोंग को मौका मिला था, तो हो सकता है शबनम इस्माइल आपको इस मैच के अंदर खेलती नजर आए तो फिर आइजी वोंग को बाहर जाना पड़ेगा। इसके अतिरिक्त हुमैरा काजी को फ्रेंड्स लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन के अंदर मौका मिला था in place of Harmanpreet Kaur, क्योंकि हरमनप्रीत कौर थोड़ा सा फ्रेंड्स उनको निगल था और ज़्यादा सीरियस इंजरी था नहीं, तो मुझे लगता है कि हरमनप्रीत कौर फ्रेंड्स यहाँ पर वापसी कर लेंगे और खेलेंगे तो नंबर चार पर बल्लेबाजी करेंगे, फिर अमीलिया कर की बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे शिफ्ट हो जाएगा नंबर पांच पे। अब हम डिस्कस करते हैं आरसीबी वुमेन्स के बारे में फुल डिटेल में। इस सीजन टोटल इन्होंने थ्री मैचेस खेली है, दो मैच टीम जीती है, एक मैच टीम हारी है। ओपनिंग करते आपको नजर आएंगे स्मृति मंधाना जो कि लेफ्ट हैंड बैटिंग करती है against Mumbai Indians women's. Two match खेली है, 47 इन्होंने स्कोर किया विद एवरेज ऑफ 23। इस वेन्यू पे टोटल इन्होंने सेवन मैचेस खेली है, 176 इन्होंने स्कोर किया है। रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे, फर्स्ट मैच के अंदर फ्लॉप रही थी, लास्ट के दोनों ही मैचेस के अंदर अच्छी नॉक खेल करके आ रही है। फर्स्ट मैच पहले बैटिंग करते हुए फ्लॉप हुई थी और लास्ट के दोनों ही मैचेस के अंदर सेकंड बैटिंग करते हुए अच्छी पारी इन्होंने खेली है। अब देखो इस मैच के अंदर भी आपको टॉस के अकॉर्डिंग इनको स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग्स के अंदर पिक या फिर ड्रॉप करना है। अगर पहले बल्लेबाजी आती है तो इन्हें आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, क्योंकि सामने हेली मैथ्यूज होंगी, उनका थ्रेट होगा, plus with the new ball Shabnam Ismail होंगी या फिर नेटली सिवर ब्रंट, उन्होंने भी इनको परेशान किया और फर्स्ट इनिंग के अंदर स्विंग मोमेंट हमें देखने को मिल रहा है, तो इनका विकेट वहां पर जा सकता है। लेकिन सेकंड इनिंग्स के अंदर ऐसा अभी तक कुछ हमें देखने को नहीं मिला है और यही रीजन रहा है कि जो भी टीम चेज की है उनके टॉप ऑर्डर बल्लेबाज अच्छा परफॉर्म किए है। तो अगर फिर से आरसीबी वुमेन्स इस मैच में सेकंड बल्लेबाजी करती है तो आप स्मृति मंधाना को एज अ प्लेयर ट्राई कर सकते हो, पहले बैटिंग करें तो इनको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। सोफी डिवाइन ओपनिंग करते आपको नजर आएंगी, right hand batting, right medium fast bowling करती है against Mumbai Indians women's. Two match खेली है, सिक्सटीन रन ओनली कर पाई एट की एवरेज से। इस वेन्यू पे सेवन मैच खेली, वन हंड्रेड फिफ्टी नाइन रन इन्होंने किया है, प्लस सिक्स विकेट निकाली। रिसेंट फॉर्म की बात करें, फर्स्ट टू मैचेस के अंदर फ्लॉप रही, लास्ट मैच के अंदर ट्वेंटी थ्री बल्ले से की और गेंदबाजी के अंदर दो विकेट इन्होंने निकाला। अब देखो डिवाइन आपके लिए तभी इंपॉर्टेंट रहेंगी जब आरसीबी वुमेन्स की टीम पहले इस मैच के अंदर बॉलिंग करे, क्योंकि पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करेंगे, डेथ में भी बॉलिंग डालते दिख सकते हो, इवन आपको मिडिल फेज में बॉलिंग करती हुई दिख सकती है। और चेज करेंगी तो जैसे मैंने आपको बताया कि चेज करने वाली जो भी टीम है उनके टॉप ऑर्डर बल्लेबाज अच्छा कर रहे हैं, तो भी आपको एक फैक्टर देखने को मिलेगा। तो कैप्टन वाइस कैप्टन अगर आरसीबी वुमेन्स चेज करती है ट्राई कर सकते हो, बाकी एज अ प्लेयर पिक करना अगर पहले बल्लेबाजी करती है तो।
एस मेघना नंबर तीन पर बल्लेबाजी करेंगे, राइट हैंड बैटिंग करती हैं। Against Mumbai Indians women's two match खेली, 18 रन इन्होंने किया। इस वेन्यू पे थ्री मैच खेली, 125 इन्होंने स्कोर किया। रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा इनका शानदार है, डोमेस्टिक के अंदर भी अच्छा परफॉर्म करके आ रही है और यहाँ पर तीन मैचेस खेले, तीनों ही मैचेस के अंदर हमें स्कोर देखने को मिला। अब देखो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स ये लकी भी रही है, कई सारे कैचेज इनके ड्रॉप हुए और कई सारे जो कैचेस थे वो यहाँ पर नो मैंस लैंड एरिया में गिर जाते थे, ठीक है। लेकिन इस मैच के अंदर मुझे हाई चांस लग रहा है कि ये फ्लॉप होंगी, चाहे पहले बैटिंग करे आरसीबी वुमेन्स चाहे सेकंड बैटिंग करे, इस मेघना को आपको ड्रॉप करके चलना है। ऋचा घोष आपको बल्लेबाजी करते नजर आएंगी नंबर चार पे, राइट हैंड बैटिंग और टीम की तरफ से आपको विकेट कीपिंग कर दिखेंगी। Against Mumbai Indians women's two match खेली, 57 इन्होंने स्कोर किया विद एवरेज ऑफ 29। इस वेन्यू पे टू मैच खेली, 81 स्कोर इन्होंने किया। रिसेंट फॉर्म आप इनके देख सकते हो। पहले बल्लेबाजी करेगी आरसीबी वुमेन्स तो इन्हें जरूर ट्राई करें। सेकंड बल्लेबाजी करेगी तो फ्रेंड्स आप लोग चाहो तो इन्हें अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि हो सकता है इनकी बैटिंग ना आए, आए तो कम गेंदें खेलने का मौका मिले, या फिर अगर आता भी है तो फ्रेंड मुझे ज़्यादा इनसे उम्मीद नहीं है सेकंड इनिंग्स के अंदर। इनका फर्स्ट इनिंग के अंदर जो एवरेज है, जो इनके स्टैट्स है, वो ज़्यादा बेहतर है as compare to second innings. Georgia Wareham against Mumbai Indians women's एक मैच खेली है, एक विकेट निकाली है। वेन्यू पे थ्री मैच खेली है, टू विकेट्स निकाली है। रिसेंट फॉर्म आप इनके देख सकते हो। लास्ट मैच के अंदर सिर्फ इनसे एक ओवर की बॉलिंग कराया गया था। अब देखो जॉर्जिया वेरहम इस मैच के अंदर क्या बॉलिंग डाल सकती है, मुझे उम्मीद है कि इस मैच में जॉर्जिया वेरहम काफ़ी अच्छा खासा इनको ओवर्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि सामने आपको मोस्टली राइट हैंडर्स बल्लेबाज देखने को मिलेंगे। लास्ट मैच के अंदर क्या था कि सामने ज़्यादातर लेफ्ट हैंडर्स थे, इसलिए फ्रेंड्स इनका ओवर कट हुआ था, वहां पर श्रेयंका पाटिल को बॉल मिल गया था, लेकिन यहाँ पर सामने राइट हैंडर्स हैं, तो मुझे लगता है कि जॉर्जिया वेरहम फ्रेंड्स आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगी और ये डेथ में भी डाल देती है और बैटिंग कराती हो तो बैटिंग से भी स्कोर कर देती हैं। तो एज अ प्लेयर आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, स्पेशली अगर पहले बॉलिंग आती है तब। नडाइन डिक्लर्क फर्स्ट बॉलिंग करे आपके लिए एक डिफरेंशियल वाइस कैप्टन चॉइस भी हो सकती है। लास्ट मैच के अंदर जैसे मैंने बोला था कि आपके लिए डिफरेंशियल ट्रम्प कार्ड प्लेयर होंगी और ये थी, दो शानदार इन्होंने विकेट निकाले, तीसरा विकेट मिल जाता। रिकॉर्ड की बात करेंगे, हेड टू हेड के अंदर कोई मैच खेली नहीं है, वेन्यू पर रिकॉर्ड इनकी शानदार एक ही मैच खेली। हालिया फॉर्म बहुत ही सुपर्ब है, इंटरनेशनल क्रिकेट हो डोमेस्टिक क्रिकेट हो, लगातार फ्रेंड्स हर सीरीज के अंदर इन्होंने परफॉर्म किया, चाहे बैटिंग से हो बॉलिंग से हो। तो इस प्लेयर पे आप लोग बेट ले सकते हो वाइस कैप्टनसी के लिए अगर आप आरसीबी वुमेन्स के फेवर में टीम बना रहे हो और अगर उनकी टीम पहले गेंदबाजी कर रही है तब। सिमरन बहादुर को मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा, बॉलिंग मिल नहीं रहा, बैटिंग काफी नीचे कर रही है, तो फिलहाल दूरी बनाकर चले। सोफी मलिनक्स ये काफी अच्छी टैलेंटेड बॉलर है, सॉरी ऑलराउंडर है, लेकिन इनका friends use as a allrounder किया नहीं जा रहा। इतना नीचे यार कौन इनसे बल्लेबाजी करवाता है। डब्ल्यू बी बी एल के अंदर ना ये एज अ ओपनर खेलती, यहाँ पर इनका बैटिंग पोजीशन देखो नंबर सात नंबर आठ, तो इनका ना बैटिंग से जो रोल है बहुत ज़्यादा ही कम है, बहुत ज़्यादा कम है। बॉलिंग से अगर बात करें तो बॉलिंग से मुझे उम्मीद है इस मैच के अंदर आपको एक दो विकेट पक्का निकाल कर दे सकती है, खासतौर पर अगर आरसीबी वुमेन्स पहले बॉलिंग करती है, क्योंकि पावर प्ले में भी डाल सकती है और आपको डेथ ओवर्स के अंदर भी करती नजर आ सकती है, क्योंकि सामने राइट हैंडर्स ज़्यादा है। तो मुझे लगता है इस मैच में पूरे अपने चार ओवर के स्पेल ये कंप्लीट करेंगे और अभी तक बॉलिंग से परफॉर्मेंस इनका अच्छा रहा है। थोड़ा अगर इनको और ऊपर बल्लेबाजी करवाया जाता ना तो ये आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी एक अच्छी चॉइस होती। फिलहाल इस मैच के अंदर आपको एज अ प्लेयर पिक करके इनको चलना है। श्रेयंका पाटिल को मैं बिल्कुल भी इस मैच में रेकमेंड नहीं करूंगा, चाहे पहले बॉलिंग करे सेकंड बॉलिंग करे, दोनों सिचुएशन में इनको ड्रॉप करके चलना। अगेंस्ट मुंबई इंडियंस टू मैच खेली वन विकेट निकाली, इस वेन्यू पे फोर मैच खेली टू विकेट्स निकाली। रिसेंट फॉर्म की बात करें फर्स्ट टू मैचेस के अंदर विकेट ले रही और लास्ट मैच के अंदर इनको फाइनली एक विकेट मिला था शफाली वर्मा का। बहुत ही खराब बॉल था, शफाली वर्मा बॉल को अच्छे से टाइम नहीं कर पाई और अनफॉर्चुनेटली फ्रेंड्स यहाँ पर विकेट मिल गया श्रेयंका पाटिल को। आशा शोभना इस मैच के अंदर एक डिफरेंशियल प्लेयर निकल करके आ सकती हैं। पहले बॉलिंग करें सेकंड बॉलिंग करें, दोनों कंडीशन में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो क्योंकि मुंबई इंडियंस वुमेन्स की टीम लेग ब्रेक स्पिन के सामने स्ट्रगल करती है, मोस्टली बल्लेबाज आपको राइट हैंडर्स देखने को मिलेंगी। तो आप आशा शोभना को जीएल के अंदर जरूर ट्राई करें और अगर स्मॉल लीग्स के अंदर फिट बैठती है तो स्मॉल लीग्स के अंदर भी इनको एज अ प्लेयर ट्राई करने का रिस्क ले सकते हो। फर्स्ट मैच के अंदर फाइव विकेट्स और लास्ट के टू मैचेस के अंदर विकेट ले रही थी, बट मुझे ऐसा लगता है कि इस मैच में आपको अच्छी परफॉर्मेंस करके दे सकती है, एक आधे विकेट इनको मिल सकता है स्पेशली बॉल फर्स्ट के अंदर। रेणुका सिंह ठाकुर एक मैच खेली है मुंबई इंडियंस वुमेन्स किंग्स और विकेट ले रही है। वेन्यू पे थ्री मैच खेली टू विकेट्स निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे तो सेकंड मैच के अंदर इनको टू विकेट्स मिला था, बाकी के दो मैचेस के अंदर विकेट ले रही है। अब देखो रेणुका सिंह ठाकुर ना मोस्टली जो अपना ओवर से वो पावर प्ले के अंदर डालती है, ठीक है, विद द न्यू बॉल. तो अगर आपको लगता है मुंबई इंडियंस के टॉप ऑर्डर बल्लेबाज में से कोई जल्दी आउट होगा तो आप रेणुका सिंह ठाकुर को प्रेफर करके चलिए। और इसमें कहीं ना कहीं पिच का भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर फ्रेश पिच होता है, पिच पे ग्रास होता है, तब तो रेणुका सिंह ठाकुर आपके लिए मस्ट है पिक है और स्पेशली बॉल फर्स्ट के अंदर आपको इनको प्रेफर करके अपनी टीम में चलना है। तो इन सभी सिचुएशन को देखते हुए आपको टीम में इनको पिक करना है या फिर ड्रॉप करना है। बेंच से अगर किसी प्लेयर को खेलने का मौका मिलता है, उनके जो भी स्टैट्स एंड रिकॉर्ड्स होंगे आपको हम टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर देंगे। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। मुझे लगता है एलिस पेरी इस मैच के अंदर आपको खेलती हुई नजर आएंगी, तो इनके स्टैट्स के बारे में हम अभी डिस्कस कर लेते हैं। मुंबई इंडियंस वुमेन्स के टोटल टू मैचेस खेली है, फोर्टी टू इन्होंने स्कोर किया प्लस वन विकेट। वेन्यू पे टू मैच खेली, थर्टी वन स्कोर की प्लस विकेट ले रही है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो देखो अभी तक ज्यादा ये बॉलिंग से कुछ खास इन्होंने परफॉर्म किया नहीं है और बैटिंग से लास्ट मैच के अंदर अच्छी टच में दिखी थी, ट्वेंटी थ्री not out के स्कोर इन्होंने किया था। अगर खेलती एलिस पेरी तो आपके लिए मस्ट है पिक होंगे, एटलीस्ट एज अ प्लेयर आपको ट्राई करना पड़ेगा स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग्स के अंदर आप चाहो तो वाइस कैप्टन और कैप्टन करने का भी रिस्क ले सकते हो। नई बॉल से बॉलिंग करेंगे रेणुका सिंह ठाकुर, श्रेयंका पाटिल, सोफी मोलिनेक्स और सोफी डिवाइन। डेथ में Georgia Wareham, Shreyanka Patil, Sophie Molineux and Nadine de Klerk. Discuss करते हैं मुंबई इंडियंस वुमेन्स के बारे में फुल डिटेल में। इस season total three matches team खेली है, दो मैच टीम जीती है, एक मैच टीम हारी है। ओपनिंग करते आपको नजर आएंगे विकेट कीपर बल्लेबाज यस्तिका भाटिया जो लेफ्ट हैंड बैटिंग करती है। अगेंस्ट आरसीबी वुमेन्स टू मैच खेली, फिफ्टी थ्री इन्होंने स्कोर किया विद एवरेज ऑफ ट्वेंटी सिक्स। Venue पे थ्री मैच इन्होंने टोटल खेला, नाइनटी स्कोर इन्होंने किया। रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे टोटल थ्री मैचेस इन्होंने खेला डब्ल्यूपीएल 2024 के अंदर, दो मैचेस के अंदर हमें अच्छा नॉक देखने को मिला और एक मैचेस के अंदर फ्लॉप रही है। अगर इस मैच के अंदर मुंबई इंडियंस वुमेन्स की टीम पहले बैटिंग करे तो आप इनको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, लेकिन अगर चेज करे तो यस्तिका भाटिया आपकी टीम में होना चाहिए क्योंकि 20 से 25 रन करके दे सकती है चेज करते हुए, प्लस विकेट कीपिंग से आपको 10 से 20 पॉइंट दिला सकती है, तो कहीं ना कहीं ड्रीम टीम का हिस्सा बन सकती है। तो एज अ प्लेयर ट्राई करें, स्पेशली चेज करे तो। Hayley Matthews right hand batting, right arm off break spin bowling करती हैं। अगेंस्ट आरसीबी वुमेन्स इनका रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है, 2 match 103 run plus 3 wickets. Venue पे रिकॉर्ड भी इनका अच्छा है और रिसेंट फॉर्म देखोगे थोड़ा सा कंसर्न था, लेकिन लास्ट मैच के अंदर इन्होंने काफी कमाल की नोक खेल करके आ रही 55 इन्होंने किया था। हालांकि काफी सारे कैचेज इनको इनके ड्रॉप हुए थे, बहुत सारा फ्रेंड्स इनको जीवन दान मिला था, बट स्टिल एक अच्छा नोक था। हेली मैथ्यूज को ना सिर्फ इस मैच में ट्राई करना बल्कि कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप कर सकते हो, स्पेशली तब जब मुंबई इंडियंस की टीम इस मैच में चेज करे। Natalie Sciver Brunt right hand batting, right arm medium fast bowling करती हैं। हेड टू हेड के अंदर 2 मैच खेली, 68 इन्होंने स्कोर किया, 68 के एवरेज से प्लस 3 विकेट्स निकाली। ग्राउंड पर रिकॉर्ड शानदार है और आप देख सकते हो इनका सभी मैचेस के अंदर परफॉर्मेंस नेक्स्ट लेवल रहा। लास्ट मैच के अंदर अनफॉर्चुनेटली फ्रेंड्स ये रन आउट हो गई थी और बॉलिंग से इनको विकेट नहीं मिला था, तो काफी अनलकी रही थी। लेकिन आज के इस मैच के अंदर एक बार फिर से नेटली सिवरब्रंट फर्स्ट इनिंग हो, सेकंड इनिंग्स हो, फर्स्ट बैट हो, फर्स्ट बॉल हो, ये मैटर नहीं करता इनके लिए। आप इनको हर सिचुएशन में कप्तान वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हो और अच्छी फॉर्म में है। अमलीकर एक और ऐसे प्लेयर जिसको फ्रेंड्स आप लोग दोनों ही कंडीशन में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, वाइल बैटिंग फर्स्ट या फिर while bowling first. Leg break spin bowling करती, राइट हैंड बैटिंग करती है। रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है, एक मैच खेली है, 31 रन इन्होंने किया है, प्लस 5 विकेट निकाली है 2 इनिंग्स के अंदर, ठीक है। वेन्यू भी रिकॉर्ड इनका शानदार है और फॉर्म आप लोग देख लीजिए, हाईएस्ट विकेट टेकर है डब्ल्यूपीएल 2024 के, और जब भी इनको बैटिंग करने का मौका मिला बैटिंग से भी इन्होंने स्कोर किया है। तो अमलीकर एंड नेटली सिवरब्रंट ये मेरी number one and number number two choice होंगी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। आप लोग चाहो तो 20 के 20 टीम इन दोनों को इकट्ठे ट्राई कर सकते हो। पूजा वस्त्राकर, इनका रोल तभी इंपॉर्टेंट रहेगा जब मुंबई इंडियंस पहले बॉलिंग करेगी और यहाँ पर फ्रेश पिच का इस्तेमाल किया जाएगा, अदरवाइज इनसे आप लोग दूरी बना करके चलिएगा। आईजी बेली वोंग या फिर सबनम इस्माइल, दोनों में से जो भी खेलेगा आपके लिए मस्ट है पिक, स्पेशली बॉल फर्स्ट के अंदर, ठीक है। और अगर फ्रेश पिच होता है तो आप वाइस कैप्टन करने का भी रिस्क ले सकते हो। रिकॉर्ड इनका भी बढ़िया है, ग्राउंड पर 1 match 2 wicket, head to head के अंदर 2 मैच 2 विकेट्स और लास्ट मैच के अंदर 15 not out बल्ले से और गेंदबाजी के अंदर 2 विकेट निकाल करके आ रही है। अमनजोत कौर एंड सजीवन सजना दोनों ही प्लेयर का डोमेस्टिक फॉर्म बहुत ही शानदार है, लेकिन अभी तक इनका प्रॉपर तरीके से यूज नहीं किया गया। बैटिंग पोजीशन दोनों का काफी ज्यादा नीचे है और बॉलिंग इनसे कराया नहीं जा रहा है। सो फॉर that reason मैं दोनों को रिकमेंड नहीं करूंगा, इनसे दूरी बनाकर चले। शाइका इशाक आपके लिए इस मैच के अंदर एक डिफरेंशियल प्लेयर निकल करके आ सकती है बॉलिंग डिपार्टमेंट में। अभी तक आप देखोगे तीनों ही मैचेस के अंदर फ्रेंड्स ये फ्लॉप रही है, बट इस मैच के अंदर आप इनसे उम्मीद कर सकते हो, स्पेशली बॉलिंग अगर पहले आती है तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड के अंदर 2 मैच के लिए 3 विकेट्स निकाली, वेन्यू पे इन्होंने 3 मैचेस खेले, विकेट ले रही है। रिसेंट फॉर्म डोमेस्टिक के अंदर तो अच्छा था, बट डब्ल्यूपीएल 2024 के अंदर पिछले सीजन जिस तरीके से इन्होंने परफॉर्म किया था वैसा हमें देखने को नहीं मिला है, तो रिस्क है, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट करे तो ट्राई करना, सेकंड बॉल में आप अवॉइड कर सकते हो। हुमैरा काजी मुझे लगता नहीं इस मैच में खेलेंगे, और खेलेंगे तो बहुत नीचे बल्लेबाजी करिए, दूरी बनाकर इनसे चलिए।
कीर्तना वाला कृष्णन हेड टू हेड के अंदर इन्होंने कोई मैच नहीं खेला, वेन्यू पे टू मैच खेले, विकेट लेस रही है। पहले दो मैचेस के अंदर इनको बॉलिंग करने का मौका मिला और लास्ट मैच में तो इनसे बॉलिंग ही नहीं कराया गया, तो बहुत ज़्यादा ही रिस्क है ऐसा प्लेयर को ट्राई करने के लिए। रिवार्ड मिलने का चांसेस कम है, रिस्क बहुत ज़्यादा है। स्मॉल लीग्स के अंदर बिल्कुल रिस्क मत लेना। ग्रैंड लीग्स के अंदर अगर मुंबई इंडियंस सेकंड बॉलिंग करे तो एक आधी टीम में ले लेना। बेंच से अगर किसी प्लेयर को खेलने का मौका मिलता है, शबनम इस्माइल खेल सकती है जो कि डायरेक्टली आ सकती है आईजीबी लियोंग के प्लेस पे। पहले बॉलिंग करे तो आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, सेकंड बॉलिंग करे तो एज अ प्लेयर इनको पिक करके चलना, फॉर्म बहुत ही शानदार है। हरमनप्रीत कौर फ्रेंड्स इस मैच में वापसी करते आपको नजर आएंगे, इनका भी परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पर बढ़िया रहा है और फॉर्म तो आपको बताने की जरूरत नहीं, दो मैच खेले दोनों ही मैचेस के अंदर कमाल की इनिंग्स खेल करके आ रही है। इसके अतिरिक्त और किसी प्लेयर को खेलने का मौका मिलता है, जो भी स्टैट्स रिकॉर्ड्स होंगे आपको हम टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर देंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। नई बॉल से बॉलिंग करेंगे Natalie Sciver-Brunt, Hayley Matthews, Shabnim Ismail and Amelia Kerr. Death में डालते हुए नजर आएंगे Natalie Sciver-Brunt, Hayley Matthews, Shabnim Ismail and Amelia Kerr. Player battle matchups की बात करें, सोफी डिवाइन का स्ट्रगल रहा है नेटली सिवर-ब्रंट के, पांच बार नेटली सिवर-ब्रंट ने इनको आउट किया है, तीन बार हेली मैथ्यूज ने आउट किया, एक बार अमेलिया कर और एक बार साइका इशाक। अगर आप मैचअप्स देखोगे ना, ये थ्रेट इसको हम नहीं बोलेंगे। हिटिंग के चक्कर में सोफी डिवाइन ने इनको विकेट गिफ्ट किया, क्योंकि आप स्ट्राइक रेट देखो ऑलमोस्ट सभी गेंदबाजों के अगेंस्ट इनका स्ट्राइक रेट शानदार रहा है। तो सोफी डिवाइन अगर चेज करे तो कप्तान वाइस कप्तानी के लिए शानदार चॉइस है। स्मृति मंधाना का स्ट्रगल रहा हेली मैथ्यूज के अगेंस्ट। ऑफ स्पिनिंग के सामने स्मृति मंधाना स्ट्रगल करती है जब इनिंग्स की शुरुआत ये करती है। चार बार आउट की हेली मैथ्यूज ने, दो बार अमीलिया कर और छह बार नेटली सिवर-ब्रंट। तो यही मैं बात आपको बता रहा था, अगर फ्रेंड्स यहाँ पर पहले बॉलिंग आती है या यानी आरसीबी पहले बैटिंग करती है और मुंबई पहले बॉलिंग करती है तो इनको ड्रॉप करने का आप लोग रिस्क ले सकते हो। जॉर्जिया वेरहम को एक बार नेटली सिवर-ब्रंट ने आउट किया और एक बार साइका इशाक ने आउट किया है। रीचा घोष इनको एक बार नेटली सिवर-ब्रंट ने आउट किया है, एक बार हेली मैथ्यूज और एक बार आइजे वेली वोंग ने आउट किया है। एस मेघना एक बार नेटली सिवर-ब्रंट, एक बार हेली मैथ्यूज। अमीलिया कर ने भी परेशान किया है तो इनका फ्लॉप होना इस मैच में बिल्कुल कंफर्म है। यस्तिका भाटिया का स्ट्रगल रहा श्रेयंका पाटिल के अगेंस्ट, तो हो सकता है कि श्रेयंका पाटिल पावर प्ले में आपको इस मैच में बॉलिंग करते हुए दिख जाए, क्योंकि एकमात्र off spinner friends RCB women's team के अंदर और सामने लेफ्ट हैंडर यस्तिका भाटिया होंगी, तो ये आपको मैचेस देखने को डेफिनेटली मिलेगा। तो यस्तिका भाटिया या फिर श्रेयंका पाटिल दोनों में से कोई एक ही प्लेयर आपके टीम में होना चाहिए, दोनों इकट्ठे एक टीम में मत ट्राई करना। हेली मैथ्यूज को फ्रेंड्स एक बार डिवाइन ने आउट किया है, एक बार रेणुका सिंह ठाकुर और एक बार श्रेयंका पाटिल। हालांकि बहुत बढ़िया तरीके से फ्रेंड्स आरसीबी बॉलर्स को इन्होंने खेला। हेली मैथ्यूज एक अच्छी ऑप्शन हो सकती है सीवीसी के लिए। अमलीकर का रिकॉर्ड देख सकते हो, एक बार श्रेयंका पाटिल ने आउट कर, एक बार सोफी मोलिनेक्स, बाकी सभी गेंदबाजों के रिकॉर्ड शानदार है। नेटली सिवर-ब्रंट को तीन बार सोफी मोलिनेक्स ने आउट किया, दो बार सोफी डिवाइन, एक बार रेणुका सिंह एंड एक बार नेडाइन डे क्लर्क। फिलहाल के लिए मेरा डेमो टीम है। इस मैच का final grand league and small league team आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। विकेट कीपर सेक्शन से मैं यस्तिका भाटिया को पिक करके चल रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से स्मृति मंधाना एंड हरमनप्रीत कौर को मैंने ट्राई किया है।
ऑलराउंडर सेक्शन से Ellyse Perry, Hayley Matthews, captain है मेरी टीम की Natalie Sciver Brunt, Sophie Devine, vice captain है मेरी टीम के अमलीकर एंड सोफी मोलिनिक्स को मैंने प्रेफर किया है। बॉलिंग सेक्शन से शबनम इस्माइल एंड जॉर्जिया वेरहम को मैं ट्राई करके चल रहा हूँ। इस टीम के अंदर ना कई सारे चेंजेस हो सकते हैं according to pitch, playing eleven, batting order. So make sure आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखें, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। अदर ऑप्शंस की बात करें for captain vice captain, Hayley Matthews इस मैच के अंदर एक शानदार चॉइस मुझे नजर आ रही है सीवीसी के लिए। इसके अतिरिक्त अगर फ्रेश पिच होता है, मुंबई इंडियंस पहले बॉलिंग करती है तो आप शबनम इस्माइल के ऊपर भी रिस्क ले सकते हो। सोफी मोलिनिक्स फाइल बॉलिंग फर्स्ट एक वैसी के लिए अच्छी चॉइस हो सकती है। सोफी डिवाइन को मैं हाईली रिकमेंड करूंगा, अगर यहाँ पर आरसीबी में चेज करें तो इन्हें ट्राई आप कर सकते हो और अल्ट्रा रिस्की टीम में आप लोग एलिस पेरी को भी वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो।